नमस्कार। Remdesivir, ये नाम आजकल आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, न्यूज़ चैनल्स पे खूब सुन रहे होंगे। जानिए कैसे काम करती है remdesivir दवा, कोरोना से बचाएगी remdesivir. पर हमारा यहाँ पर वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि हम आपको ये बताएं कि इस remdesivir मेडिसिन के ऊपर IIT-JEE या NEET में क्या सवाल पूछे जा सकते हैं। थोड़ी सी इसके बारे में पहले जानकारी ले लीजिए। ये दवाई हमारी बॉडी के अंदर वायरस के मल्टीप्लिकेशन को यानी कि बढ़ते रहने को रोकती है। 2004 में कैलिफोर्निया में सबसे पहले इसका इन्वेंशन हुआ था हेपेटाइटिस सी के ट्रीटमेंट के लिए, हालांकि वहाँ फेल रही। उसके बाद 2014 में इबोला वायरस की ट्रीटमेंट के लिए इसका प्रयोग होने लगा, जहां पर इसका ठीक ठाक रेस्पॉन्स आया। उसके बाद से इसको कोरोना वायरस की ट्रीटमेंट के लिए दिया जाने लगा। यहाँ तक कि पिछले साल डोनाल्ड ट्रंप बाबू जो हैं इनको भी लगाई गई थी। इस दवाई का काम यह है कि जब वायरस हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है, सेल्स के अंदर एंटर करता है, तो वहाँ पर एंजाइम्स की हेल्प से अपने आप को मल्टीप्लाई करता चला जाता है। तो जब remdesivir दवाई दी जाती है तो वह एंजाइम्स को वायरस को मल्टीप्लाई करने से रोकती है। पर हम आपके साथ चर्चा करना चाहते हैं कुछ और। ये है remdesivir की structure. इस पर दो बड़े खूबसूरत सवाल बनाए जा सकते हैं। पहला सवाल basic character of nitrogens का। ये यहाँ पर नाइट्रोजन है, पहली, ये रही दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी और ये छठी। ये टोटल आपके पास यहाँ पर नाइट्रोजन्स हैं और इन नाइट्रोजन को आपको basic character में ऑर्गेनाइज करना है। तो इनमें से कौन सी नाइट्रोजन ज़्यादा बेसिक है और कौन सी नाइट्रोजन कम बेसिक है, ये आपको पता लगाना है। तो अब अगर मैं आपको उनको basic character में अरेंज करने के लिए कहूँ तो आप मुझे अरेंज करके दिखाएंगे। आप पहले वीडियो को पॉज कर लें, पॉज करने के बाद पहले अरेंजमेंट कर लें, उसके बाद फिर वीडियो को दोबारा चलाएं। चलिए, आपने कर लिया होगा। अब अगर आप देखें तो फर्स्ट वाइड नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो resonance में इन्वॉल्व है, सेकंड वाइड नाइट्रोजन का लोन पेयर वो भी resonance में इन्वॉल्व है, और जो फोर्थ वाली नाइट्रोजन है उसका resonance में लोन पेयर इन्वॉल्व है। तो अब अगर इन तीनों में से देखा जाए तो जो सेकंड वाइड नाइट्रोजन है उसका लोन पेयर एरोमेटिसिटी को मेंटेन करने के लिए यूज हो रहा है, चूंकि वह यहाँ पर रिंग को एरोमेटिक बना रहा है, इसलिए इस लोन पेयर का मिलना सबसे मुश्किल होगा, तो सबसे लीस्ट बेसिक यही होगा। अब बचा पहला और चौथा, इसका लोन पेयर भी resonance में जा रहा है, इसका लोन पेयर भी resonance में जा रहा है। resonance में जाएगा तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, resonance पे जाएगा तो नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज ज़्यादा बेटर कंडीशन है, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है नाइट्रोजन के मुकाबले। इस वजह से ये वाली resonance ज़्यादा अच्छी मानी जाएगी इसके मुकाबले, इसलिए इसका लोन पेयर कम अवेलेबल होगा प्रोटोनेशन के लिए। यानी कि अगर हम बात करेंगे तो नंबर आएगा वन, उसके बाद आएगा फोर। वन और फोर में से फोर ज़्यादा बेसिक है। अब जो आपके पास बची हुई तीन नाइट्रोजन है उनको देखिए ध्यान से। यह है नाइट्रोजन नंबर पाँच, नाइट्रोजन नंबर तीन और नाइट्रोजन नंबर छः। अगर इन तीनों नाइट्रोजन को देखें तो तीनों के ही लोन पेयर resonance में नहीं जा रहे।
यानी कि तीनों के लोन पेयर प्रोटोनेशन के लिए अवेलेबल है। लेकिन ये वाला जो नाइट्रोजन है ट्रिपल बॉन्डेड नाइट्रोजन है, हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर एसपी होगा और एसपी हाइब्रिडाइजेशन में हमको मालूम है परसेंटेज एस कैरेक्टर 50% तक होता है। 50% तक एस कैरेक्टर होने का मतलब लोन पेयर के मिलने के चांसेस थोड़े से कम होंगे, यानी कि अगर अब नेक्स्ट कम बेसिक देखा जाए तो वो नंबर आएगा यहाँ पर सिक्स्थ वाले का। अब बचे हमारे पास थ्री और फाइव, दोनों के लोन पेयर डिलोकलाइज्ड नहीं है, अपनी जगह पर हैं, अवेलेबल हैं। दोनों नाइट्रोजन के हाइब्रिडाइजेशन एक जैसे हैं, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जो इस नाइट्रोजन के साथ है, पांचवें नंबर के नाइट्रोजन के साथ नहीं है, वो है यहाँ पर lone pair lone pair repulsion, जो कि यहाँ पर इसके साथ नहीं है। Lone pair lone pair repulsion होने की वजह से ये वाला नाइट्रोजन इस रिपल्शन को मिनिमाइज करने के लिए अपना lone pair of electron easily donate कर पाएगा बनिस्बत पांचवें नंबर के। इसलिए अगर देखा जाए तो नेक्स्ट यहाँ पर नंबर आएगा पांचवें का, और सबसे ज़्यादा बेसिक अगर यहाँ पर निकल करके आएगा तो थर्ड वाला आएगा। ये यहाँ पर basic character का सीक्वेंस होगा। दूसरा जो सवाल यहाँ पर बन सकता है वो बन सकता है यहाँ पर stereocenters का। अगर आपसे कोई पूछे कि इस structure के अंदर टोटल कितने stereocenters हैं, तो आप इसके अंदर stereocenters काउंट करके बताइए। वीडियो को पॉज कर लीजिए और जरा stereocenters काउंट करके बताइए। तो कर लिए होंगे आपने stereocenters काउंट। देखो ये वाला तो है नहीं, चूंकि दोनों तरफ इथाइल लगा हुआ है, ये तो नहीं हो सकता है। यहाँ पर सबसे पहला स्टीरियो सेंटर ये है, नाइट्रोजन स्टीरियो सेंटर में नहीं आता है, इसको पढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर अमीन इन्वर्जन का केस होता है, इसलिए ये नाइट्रोजन जब कभी ओपन structure में लगा होता है तो कभी भी स्टीरियो सेंटर नहीं होता, लेकिन फॉस्फोरस होता है, फॉस्फोरस स्टीरियो सेंटर होता है। ये स्टीरियो सेंटर है, ये स्टीरियो सेंटर है, ये स्टीरियो सेंटर है और ये स्टीरियो सेंटर है। एक दो तीन चार पाँच छः stereocenters की अगर संख्या पूछी जाएगी तो यहाँ पर वो छः हो जाएगी। तो ये थे remdesivir का आईआईटी और NEET के साथ कनेक्शन। आप लोग अपने घर पर स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क पहनिए और हाथ सैनिटाइज करते रहिए। नमस्कार।